दिल्ली मुंबई मेगा एक्सप्रेसवे की पड़ताल जारी है। DTV News की टीम की तरफ से लगातार दिल्ली मुंबई मेगा एक्सप्रेसवे का विकास दिखाया जा रहा है। हम इस वक्त विकास में ही कूद चुके हैं, विकास के अंदर ही इस वक्त हम समा चुके हैं। ये विकास है जो नब्बे हज़ार करोड़ रुपए में तैयार किया गया, जो नब्बे हज़ार करोड़ रुपए में पैदा किया गया, ये वो विकास है। ये है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का विकास। भारतीय जनता पार्टी का एक सबसे बड़ा जो दावा था कि सबसे बड़ा विकास यहाँ पैदा किया जाएगा, तो इस वक्त हम विकास के अंदर ही खड़े हैं। यहाँ पर विकास पैदा किया जा रहा है। ये देखिए, यहाँ इसके नीचे पूरे तरीके से छत तैयार की जा चुकी है विकास के लिए। और विकास कहाँ है किसी को मिल नहीं रहा था, लेकिन हमने इसको ढूंढ निकाला है। ये तमाम तस्वीरें हम आपको दिल्ली मुंबई की दिखा रहे हैं। ये Highway है और इसका पहले भी हमने इसके खिलाफ मुहिम चलाई और पहले भी इसकी पड़ताल की हमने कि इसके किस तरीके की सामग्री इस्तेमाल की जा रही है। सरकार नब्बे हज़ार करोड़ करोड़ रुपए इसमें लगा रही है। जनता का जो पैसा लग रहा है वो किस तरीके से उसका सदुपयोग हो रहा है, वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि सरकार किस तरीके से जनता के पैसा को बहा रही है। ये देखिए, ये डामर है, इसके नीचे वो कंक्रीट है, वो जीएसबी वगैरह है, उसके नीचे पैंसठ है, नीचे मिट्टी है। ये दस फीट गड्ढा है, दस फीट नीचा ये गड्ढा है, ये यहाँ से टूट चुका है और यहाँ पर पूरे तरीके से जमींदो हो चुका है। ये तमाम तस्वीरें दिल्ली मुंबई मेगा एक्सप्रेसवे की लगातार हम लोग दिखा रहे हैं। बड़ा खुलासा कर रहे हैं सरकार की पोल खोलते हुए लगातार DTV News की टीम, और तमाम तस्वीरें इसलिए दिखा रहे हैं कि जनता के पैसे को किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। नब्बे हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बना ये Highway, ये जनता का पैसा है और नब्बे हज़ार करोड़ रुपए पूरा का पूरा जनता के टैक्स का है। जनता जवाब मांग रही है, इसलिए हमारा भी कर्तव्य बनता है कि सरकार से जवाब मांगा जाए और जनता का जो पैसा है उसका कैसा इस्तेमाल किया जा रहा है, वो तमाम तस्वीरें भी मैं आपको दिखाऊं कि सरकार जनता के पैसे को किस तरीके से दुरुपयोग कर रही है और यहाँ पर जो छोटी-मोटी कंपनीज हैं वो किस तरीके से घटिया सामग्री इस्तेमाल करके इस पूरे रोड को ख़राब करने में तुली हुई हैं। ये तस्वीरें देखिएगा, ये तमाम तस्वीरें देख करके आप समझ जाइएगा कि किस तरीके का जो माल मटेरियल इसमें लगाया जा रहा है, किस तरीके की सामग्री इस्तेमाल की जा रही है। ये मिट्टियाँ भी भरी हुई है पॉपलाइन की मदद से। यहाँ पर हर दिन, हर दूसरे दिन इस तरीके से ये पूरा रोड कट जाता है। बरसात होती है उसकी वजह से ये कटता है, ऐसा लोग बता रहे हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि इतना हैवी माल इसमें लगाने के बाद भी किस क्यों कटा जा रहा है, ये भी सबसे बड़ा सवाल है। और क्या जो कंपनीज हैं वो इसमें घटिया माल इस्तेमाल करती हैं, ये सवाल है। हाँ करती हैं, ये खुद इसकी गवाही दे रहा है। जिस तरीके से ये टूट चुका है, ढाई फीट का माल चढ़ा हुआ है, डामर और जीएसबी और पैंसठ को मिलाकर के, मिट्टी तो अलग है, उसके बाद ये टूट चुका है। तो इसे आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके का मटेरियल इसमें इस्तेमाल किया जा रहा है। ये घटिया सामग्री, ये वो पैसा है, जनता का पैसा है, ये जनता का पैसा इसमें बहाया जा रहा है। नब्बे हज़ार करोड़ रुपए एक बहुत बड़ी राशि होती है, नब्बे हज़ार करोड़ रुपए वो पैसा इसमें लगाया जा रहा है। दिल्ली मुंबई मेगा एक्सप्रेसवे की तस्वीर मैं आपको लगातार दिखा रहा हूँ और उसको किस तरीके से यहाँ पर पानी पानी किया जा रहा है। ये देखिए, पूरा तरीके से टूटा हुआ है रोड और पूरे तरीके से खंडहर में तब्दील हो चुका है बनने से पहले। बड़ा सवाल यह है कि बनने से पहले ये रोड हमेशा के लिए टूट चुका है। अब कंपनीज आएंगी इसका फिर से कि उसका रिपेयरिंग करेंगी, लेकिन रिपेयरिंग होने के बाद में आपको भी लगता है कि रिपेयर हुई चीज़ ज़्यादा वक्त तक नहीं टिक पाती है। ये तस्वीरें हम आपको दिखाना इसलिए भी लाजमी समझते हैं कि जनता का पैसा है, जनता के पैसे का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए और जनता के पैसे का सदुपयोग हो, उसके खिलाफ हम लोग लगातार आवाज़ उठा रहे हैं। आपकी क्या राय, क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया भी आप दे सकते हैं, अपनी राय आप दे सकते हैं और ये बता सकते हैं कि क्या जो हमने ये मुहिम छेड़ी है ये Highway के खिलाफ, पहले भी हमने खबर लगाई कि जनता के पैसे को किस तरीके से लूटा जा रहा है, किस तरीके से इस पर डाका डाला जा रहा है। क्या ये मुहिम हमारी सही है, क्या ये मुहिम हमारी कारगर साबित हो रही है, क्या इस तरीके के प्रोग्राम्स हमें चलाने चाहिए? सरकार के खिलाफ अगर हम बोल रहे हैं तो क्या आ, कुछ लोग भी ऐसे हैं जो इसको गलत बता रहे हैं कि अभी इसमें पूरे तरीके से निर्माण कार्य नहीं हुआ है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। जनाब, आपकी जानकारी के लिए बता दें, यहाँ पर बॉर्डर्स लगी हुई हैं, यहाँ पर पूरे तरीके से ये कंप्लीट है, कंक्रीट लगी हुई है और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसके ग्रिल्स लगनी बाकी है। नीचे का जो ग्रीन बेल्ट होगा, सर्विस रोड होगा, लेकिन इसके बाद अभी ये मुझे ऐसा लगता है कि इसमें एक लेयर चढ़ेगी जिसकी प्रेस होगी, उसके बाद ये कंप्लीट माना जाएगा और इसमें कुछ यहाँ पर डिवाइडर्स लगेंगे। तो अब यहाँ से आगे ये कौन सा कंप्लीट होगा, यहाँ से आगे और इसमें और क्या क्या काम होना बाकी है, मैं जानना चाहता हूँ। लेकिन तमाम तस्वीरें मैं आपको लगातार दिखा रहा हूँ। सवाल यही खड़ा होता है कि जनता का जो पैसा है उसका इस्तेमाल ऐसा क्यों हो रहा है, जनता के पैसे को क्यों बहाया जा रहा है। सौ रुपये लीटर के हिसाब से पेट्रोल मिल रहा है, वो पैसा इसमें लगाया जा रहा है। सरकार को जो जनता टैक्स देती है, डीजल और पेट्रोल पर जो सड़क जो सड़क टोल टैक्स से जो पैसा वसूला जाता है, उस पैसे को इस्तेमाल किया जाता है और घटिया सामग्री इस्तेमाल की जा रही है। तमाम तस्वीरें बार बार मैं बोल रहा हूँ। आपकी क्या राय, क्या प्रतिक्रिया है, आप अपनी राय अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं, अपने सुझाव और तमाम तस्वीरें कैसी आप जानना चाहते हैं, लगातार देखना चाहते हैं तो उसके बारे में आप बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नई बात के साथ, एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ।